नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार में आपका स्वागत करती हूँ। वैसे तो हरी पत्तेदार सब्जियाँ, फल सब्जियाँ खाना गर्भवती को सजेस्ट किया जाता है, लेकिन कुछ सब्जियों को लेकर गर्भवती के मन में दुविधा रहती है उन्हें खाने से लेकर। इन सब्जियों में एक नाम drumstick का भी है। जी हाँ, सहजन यानी drumstick. क्या मैं यह pregnancy में खा सकती हूँ या नहीं? सहजन हरी सब्जियों में से एक सब्जी है जो कॉमनली हम खाने में यूज़ करते हैं, लेकिन गर्भावस्था में इसका सेवन करने से क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं और कौन-कौन से लाभ गर्भवती को इसे खाने से मिल सकते हैं, कितनी मात्रा में सहजन यानी drumstick आपको खाने में शामिल करनी है, इसके पोषक तत्वों से लेकर इसके बेनिफिट्स तक और इसके साइड इफ़ेक्ट्स तक हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। आप चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो पहले जानते हैं क्या pregnancy में drumstick खाना सुरक्षित है? इसका जवाब है जी हाँ। गर्भावस्था के दौरान drumstick का सेवन आप कर सकती है, मगर संतुलित मात्रा में। वैसे तो drumstick पोषक तत्वों से भरपूर होती है, इसीलिए इसके काफ़ी सारे फायदे गर्भवती उठा सकती है। बट इसका सेवन ज़्यादा मात्रा में किया जाए तो गर्भपात होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। Drumstick में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फाइबर्स अधिक मात्रा में होते हैं। यदि आप 100 ग्राम drumstick का सेवन करती है तो लगभग 35 टू 40 किलो कैलोरीज ऊर्जा आपको मिलती है। Drumstick में calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium की मात्रा भी पाई जाती है। इसके अलावा sodium, zinc, copper, magnesium, vitamin से भी भरपूर होते हैं drumstick. इतने सारे पोषक तत्वों से समृद्ध drumstick खाने से गर्भवती के शिशु के लिए तथा उसके खुद के इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए भी यह मददगार साबित होता है। Drumstick में मौजूद कैल्शियम शिशु की हड्डियां तथा दांतों का विकास करने में मदद करती है। Drumstick में कैल्शियम अधिक मात्रा में होता है तथा मिनरल से भी भरपूर यह होता है, इसीलिए नॉर्मल कैल्शियम लेवल मेंटेन करने के लिए drumstick फायदेमंद हो सकती है। इसके कारण प्रीक्लेम्पसिया जैसे सिचुएशन से बचाव किया जा सकता है। Drumstick इम्यूनिटी बूस्टर का काम भी करती है। इसमें फाइबर की मात्रा भरपूर होने के कारण गर्भवती को होने वाले कब्ज की समस्या में राहत इससे मिलती है। Drumstick पाचन तंत्र को मजबूत करने के लिए तथा एसिडिटी की समस्या को भी दूर करती है। यह जेस्टेशनल डायबिटीज के खतरे को भी कम करती है drumstick.
जैसे मैंने शुरू में बताया, drumstick के बेनिफिट्स लेने के लिए इसे सुरक्षित मात्रा में ही खाना है। अधिक मात्रा में drumstick खाने के काफ़ी सारे दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं, जैसे अधिक सेवन से गर्भवती के blood sugar level normal level से कम हो सकती है। दूसरा नुकसान, एक शोध के मुताबिक drumstick की छाल को खाने से गर्भपात का खतरा भी हो सकता है। Drumstick के सेवन से ब्लड प्रेशर लो होने के चांसेस भी हो सकते हैं। इन दुष्प्रभाव को देखते हुए लिमिटेड मात्रा में ही drumstick का सेवन आपको करना है। और एक बात, यदि आपको drumstick के खाने से एलर्जी होती है तो इसे बिल्कुल भी ना खाएं। Drumstick को खाने में आप सब्जी बनाकर खा सकती है, इसका सूप बनाकर भी आप ले सकती है। साउथ इंडियन फूड में सांभर बनाने के लिए भी drumstick का उपयोग किया जाता है, तो सांभर बनाकर भी आप drumstick खा सकती है। लेकिन drumstick को खरीदते समय कुछ बातों का आपको ध्यान रखना भी ज़रूरी है। फ्रेश, ताज़ी, हरी drumstick ही खरीदे। कटी हुई, दाग धब्बे वाली drumstick को ना खाए, ना ही इसे ज़्यादा दिन स्टोर करे। इन सभी प्रिकॉशंस के साथ pregnancy में drumstick आप खा सकती है। सिर्फ ध्यान रखें, drumstick का सेवन सीमित मात्रा में ही करना है। और खाने में कौन-कौन सी सब्जियां आपको नहीं खानी है, इस पर मैं सेपरेट वीडियो डालने वाली हूँ, उसे भी ज़रूर देखें। साथ ही साथ आप आपके शिशु को गर्भ में ही सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से युक्त बना सकती है। इसके लिए आपको घर बैठे ही अवेलेबल है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप। जी हाँ, आप डाउनलोड कर सकती है संजीवन गर्भ संस्कार का ऐप और बन सकती है extraordinary mom of extraordinary baby Sanjivan Garbhsanskar के साथ। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें pregnancy का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के संग। धन्यवाद।